kolkata के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल में एक महिला डॉक्टर के रेप और मर्डर के बाद पता चला है कि अपराधी संजय रॉय खुद kolkata में एक सिविक Police Volunteer है, जिसकी न केवल अस्पताल बल्कि आपातकालीन भवन तक भी पहुंच थी। इस घटना के बाद सिविक Police Volunteer की भर्ती प्रक्रिया पर सवाल उठ रहे हैं, उसकी जांच की मांग भी होने लगी है। लेकिन सबसे पहला सवाल यही है कि सिविक Police Volunteer क्या होते हैं, कैसे इन्हें नियुक्त किया जाता है, इसका जवाब हम आपको देते हैं। इन्हें नागरिक पुलिस स्वयंसेवक या ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राम पुलिस स्वयंसेवक के तौर पर जाना जाता है। ये संविदा कर्मी होते हैं जिन्हें पुलिस सहायता के लिए नियुक्त करती है, खासतौर पर यातायात प्रबंधन और ऐसे छोटे मोटे कामों में जहां पर पुलिसकर्मियों की जरूरत नहीं होती। अगला सवाल ये कि क्या ये भर्ती Mamata Banerjee के मुख्यमंत्री बनने के बाद शुरू हुई, इसकी पात्रता यानी एलिजिबिलिटी क्या होती है? तो आपको बता दें कि नागरिक पुलिस स्वयंसेवकों की भर्ती की प्रक्रिया 2011 में Mamata Banerjee सरकार के सत्ता में आने के तुरंत बाद शुरू हुई। 26 सितंबर 2011 को एक सरकारी आदेश में नागरिक पुलिस स्वयंसेवकों की भर्ती के लिए पात्रता मानदंड तय किए गए। इसमें आवेदक को उस पुलिस स्टेशन के अंतर्गत आने वाले क्षेत्र का निवासी होना चाहिए जहां पर उसे तैनात किया जाएगा। उसकी उम्र 20 वर्ष से अधिक होनी चाहिए, उसे दस, दसवीं तक पढ़ा होना चाहिए, उसका कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए। नागरिक पुलिस की शैक्षणिक योग्यता को हालांकि बाद में बदलकर 8वीं कक्षा पास कर दी गई थी। हालांकि इस अवधारणा की शुरुआत नेक इरादे से की गई थी ताकि बेरोजगार युवाओं को आय का एक नियमित स्रोत दिया जा सके। शुरुआत में इसे 2008 में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और आपको बताएं कि सीपीआईएम की सरकार के तहत छोटे पैमाने पर लागू किया गया था। उस समय पुलिस बल में लोगों की कमी थी, जिससे रोज की पुलिसिंग जो है वो प्रभावित हो रही थी और इस कमी को पूरा करने के लिए अनुबंध के आधार पर नागरिक स्वयं सेवकों को शामिल करने का निर्णय लिया गया। उनका क्या काम था? व्यस्त चौराहों पर यातायात पुलिस की सहायता करना। अब सवाल यह है कि बंगाल पुलिस में ऐसे कितने सिविक Police Volunteer हैं? 2011 में भर्ती के पहले चरण के तुरंत बाद पुलिस ने सरकार को 1.3 लाख नागरिक पुलिस स्वयंसेवकों को नियुक्त करने का प्रस्ताव दिया था। तो ये माना जाना चाहिए कि बंगाल में इतने Police Volunteer तो इस वक्त होंगे ही। kolkata पुलिस के पास इस समय 7,200 नागरिक स्वयंसेवक हैं, जबकि राजधानी के पुलिस बल की ताकत 37,400 है। राज्य में पुलिस की ताकत जो है 79,024 है, तो वहीं 1.2 लाख से ज्यादा नागरिक पुलिस स्वयंसेवक हैं। सवाल यह है कि इन्हें पैसा कितना दिया जाता है। नागरिक पुलिस स्वयंसेवकों को रोज 310 रुपया दिया जाता है, यानी कि करीब 9,300 रुपए हर महीने। इन्हें तदर्थ बोनस के तौर पर पहले सालाना 5,300 रुपए मिलते थे, जो पिछले साल ही बढ़ाकर 6,000 रुपए किए गए हैं। हालांकि ये जरूरी नहीं है कि उनकी ड्यूटी रोज लगाई ही जाए। इन स्वयंसेवकों को शुरू में 141 रुपए रोज या फिर 4,080 रुपए प्रति माह मानदेय दिया जाता था, जो बढ़ाया गया। उन्हें बोनस के साथ चिकित्सा बीमा भी मिलता है।
बाद में ये कि नागरिक Police Volunteer पर सवाल आखिर क्यों उठने शुरू हुए, तो आपको बताएं कि पश्चिम बंगाल में चुनाव के बाद हुई हिंसा की जांच करने वाली राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की 2021 की रिपोर्ट में ये कहा गया कि बड़ी संख्या में लोगों को रोजगार प्रदान करने के बावजूद ये योजना सही तरीके से क्रियान्वित नहीं की गई, जैसे कि अपर्याप्त प्रशिक्षण और नागरिक स्वयंसेवकों का करियर आगे नहीं बढ़ पाना। रिपोर्ट में कहा गया कि बड़ी संख्या में पुलिस थानों में पाए जाने वाले नागरिक स्वयंसेवक स्थानीय स्तर पर स्तर पर लिए गए युवा लड़के होते हैं, जिनकी न तो नियमित भर्ती की जाती है और न ही उन्हें नियमित कांस्टेबलों की तरह ही कोई प्रशिक्षण, कोई ट्रेनिंग मिलता है। इसलिए वो न तो प्रभावी होते हैं, न ही अपराध या कानून व्यवस्था की स्थिति से निपटने में सक्षम होते हैं। इन नागरिक स्वयंसेवकों को आमतौर पर सत्तारूढ़ पार्टी का एजेंट माना जाता है, क्योंकि उन्हें एआईटीसी के कार्यकाल के दौरान ही भर्ती किया गया। वो स्थानीय पार्टी नेताओं के साथ संपर्क बनाए रखते हैं। अब ये भी सवाल है कि इन नागरिक स्वयंसेवकों को पहले ग्रीन पुलिस क्यों कहा जाता था? तो आपको बता दें कि 2008 में जब तत्कालीन माकपा सरकार ने बहुत सीमित तौर पर उनकी नियुक्ति की थी पेड़ काटने से बचाने के लिए, तब उन्हें हरी वर्दी दी गई थी, जिससे कि उनका नाम ग्रीन पुलिस पड़ा। हालांकि 2018 से वो पुरानी हरी वर्दी के अलावा नीली वर्दी भी पहन रहे हैं। नए भर्ती होने वाले सभी लोग नीली शर्ट पहनते हैं, जिसके पीछे सिविक वॉलंटियर लिखा होता है और नेवी ब्लू रंग की पतलून वो पहनते हैं। उन्हें दो वर्दियां दी जाती हैं, जिसका खर्च राज्य सरकार ही वहन करती है। सवाल ये कि अब इन नागरिक Police Volunteer की के खिलाफ लगातार शिकायतें क्यों आ रही हैं? सिविक वॉलंटियर द्वारा व्यवसायिक वाहनों के ड्राइवरों से पैसे ऐंठने और दूसरी अवैध गतिविधियों में शामिल होने की कई शिकायतें मिली हैं। उनकी कोई जवाबदेही नहीं है। अगर कोई सिविक वॉलंटियर पैसे लेता पकड़ा जाता है तो उसे बस घर भेज दिया जाता है। नागरिक पुलिस स्वयंसेवकों द्वारा की गई ज्यादतियों के कई ऐसे मामले सामने आए हैं। सबसे चर्चित मामला फरवरी 2022 में छात्र नेता अनीस खान की अप्राकृतिक मौत का था, जिसमें एक नागरिक पुलिस स्वयंसेवक और एक होमगार्ड को गिरफ्तार किया गया था। हाल ही में आरजीकर की घटना में तो संजय रॉय तो आरोपी के तौर पर सामने आया ही है, जो नागरिक Police Volunteer था, लेकिन वो अपनी हनक किसी पुलिस वाले से ज्यादा दिखाता था। खुद संजय रॉय पर घरेलू हिंसा के आरोप लगे और कोई कार्रवाई उस पर नहीं हुई। करीब 10 दिन पहले नादिया के कृष्णानगर में नौकरी का वादा करके एक टोटो चालक से 11,300 रुपए की ठगी करने के आरोप में एक नागरिक स्वयंसेवक को गिरफ्तार भी किया गया था। अगला सवाल है, कलकत्ता हाईकोर्ट ने सिविक Police Volunteer के बारे में क्या कहा है और क्यों ये भर्ती विवादों से घिरी रही है? कलकत्ता हाईकोर्ट ने कई आदेशों के माध्यम से नागरिक पुलिस स्वयंसेवकों की भर्ती और कानूनी सत्यता पर सवाल उठाए हैं। 20 मई 2016 को दिए गए आदेश में कलकत्ता उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति संजीव बनर्जी ने कहा कि नागरिक पुलिस स्वयंसेवकों की भर्ती योजना करदाताओं के पैसों की परवाह किए किए बिना बेरोजगारों को शिकार बनाने के लिए बनाई गई थी। विपक्षी नेताओं और राजनीतिक पर्यवेक्षकों दोनों का ही ये कहना है कि सिविक पुलिस पार्टी का, का ही विस्तार है। स्थानीय तृणमूल congress नेतृत्व ऐसे कर्मियों को नियुक्त करता है जो उनके प्रति वफादार होंगे। राज्य में बेरोजगारी के संकट ने mamata banerjee सरकार को अनुबंध पर भर्ती का एक सरल तरीका तैयार करने के लिए प्रेरित किया, जहां हजारों युवाओं को लगभग न्यूनतम वेतन दिया जाता है। वो सभी बिना किसी जवाबदेही के लिए पार्टी के लिए काम कर सकते हैं। तो ये पार्टी का ही एक विस्तृत रूप है।
इसकी प्रक्रिया, इसकी भर्ती पर भी इस तरह के सवाल उठे हैं। तो ये Police Volunteer को लेकर ये पूरी जानकारी थी, क्योंकि जो आरोपी है कोलकाता रेप मर्डर केस का संजय रॉय, वो भी सिविक Police Volunteer है और वो अपनी हनक और रसूख किसी पुलिस वाले से भी ज्यादा रखता था। ये पूरी डिटेल जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन के जरिए लिखकर जरूर बताएं। ऐसी ही बाकी खबरों के लिए देखते रहें News18 India.